वो कहते हैं ना कि कभी कभी दवा से भी ज़ादा दूआ असरदार होती है और इस बात पर यकीन करते हुए नवजूद सिंग सिध्धु अपनी कैंसर पीडित पत्नी के लिए हर दर पर माथा टेक दे नज़रा रहे हैं हाली में सिध्धु अपनी पत्नी के साथ बाबा बैजनात का आशरवाद लेनी के लिए पहुँचे थे और अब उन्हें माताचिंत पूर्णी शक्ति पीट में पूज़ा अर्चना करते हुए देखा गया विडियो में नवजूद सिध्धु और उनकी पत्नी नवजूद कौर भक्ती में डूबे नज़रा रहे हैं आपको बताती चले कि नवजूद कौर कैंसर स्टेज टू की मरीज है अप्रेल के महा में उनका आपरेशन हुआ था और अभी उनकी गीमो थेरपी जारी है नवजूद सिध्धु फिलाल अपनी पत्नी के साथ पठियाला में रह रहे हैं यहीं की एक नीजीय स्पतार में डॉक्टर नवजूद कौर का इलाद चल रहा है इसी बीज डॉक्टर नवजूद कौर अकसर अपनी बीमारी से जुड़े एक्सपीरियंस कोट्पिटर पर शेयर करती नजर आती है और उनके साथ पती नवजूद सिंग सिध्धु हमीशा उनके कांथे से कांधा मिलाते खड़े रहते हैं हाल ही में दोनों बाबा बैजरात की दर्शन करने पहुँचे थे इससे पहले नवजूद सिंग सिध्धु अपने पत्नी को रिशिकेश भी ले कर गए जोहां उन्होंने पवित्र गंगा में डुपकी लगाई किसी दर पर माथा टेक ना हो या फिर पत्नी की कीमो थरिपी नवजूद सिंग सिध्धु इस दोरान अक्सर एमोशनल होते नजराते हैं पत्नी की बिमारी से जुड़े नवजूद सिंग सिध्धु की एमोशनल नोट्स अक्सर उनके प्यार को बया करते हैं